Hello friends, welcome to GS station. आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। साथियों, एक बड़ी खबर आई है जो आपके प्रशिक्षण से रिलेटेड है, मतलब आपके नहीं लेकिन उत्तर प्रदेश के प्रशिक्षण से रिलेटेड है। अब इसमें क्या है पूरी खबर मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे पूरी आप देख सकते हैं, अनलॉक टू के लिए जारी गाइडलाइंस के तहत आज का न्यूज़पेपर है के तहत यूपी में स्कूल, कॉलेज, शैक्षिक प्रशिक्षण और कोचिंग संस्थान इकतीस जुलाई तक बंद रहेंगे। अनलॉक और दूरस्थ शिक्षा की अनुमति जारी रहेगी। केंद्र व राज्य सरकार के प्रशिक्षण संस्थान 15 जुलाई से काम करना शुरू कर देंगे। जो मेन लाइन है वो ये है कि केंद्र व राज्य सरकार के प्रशिक्षण संस्थान 15 जुलाई से काम करना शुरू कर देंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि आप सबका प्रशिक्षण होना है और यहाँ पे साफ-साफ बोला जा रहा है कि केंद्र व राज्य का जो प्रशिक्षण संस्थान है, यानी कि जो ट्रेनिंग संस्थान है, वो आपका 15 जुलाई के बाद काम करना शुरू कर देंगे, यानी कि स्टार्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो आप लोगों की अगस्त की बात की जा रही है कि अगस्त में आपकी ट्रेनिंग होगी, वो बात कहीं ना कहीं सही जाती हुई दिखाई पड़ रही है और काफ़ी हद तक सही दिखाई पड़ रही है। ठीक है, अगर 15 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा तो इसका मतलब है कि फिर उसके बाद मेडिकल ही होना है, उसके बाद तुरंत जो है आपका ट्रेनिंग होना है, जेटीसी वगैरह। तो ये जो खबर थी ये मैंने आपको बताई जो कि आज के न्यूज़पेपर में है और एक अच्छी खबर है, इसलिए आपको ये बताई गई। दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ साथियों, आप लोगों ने देखा होगा कि टिकटॉक, यू वीडियो, ये सब चीज़ें बंद हो गई हैं, जो कि भारत के लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन इससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है यूट्यूबरों का। और साथ ही साथ आ, कई जो हज़ार लोग रोज़गार थे टिकटॉक से, उसमें भी पैसे मिलते थे किसी तरीके से, मुझे नहीं पता कैसे मिलते, उस कॉइन का चक्कर था, उसमें भी मिलते थे, लेकिन कुल मिला के हज़ारों लोग वहाँ पे भी बेरोज़गार हो गए हैं। और <clears throat> हालांकि सरकार और भारत के नज़रिए से ये सही हुआ, लेकिन इसका इफेक्ट भारी मात्रा में हम लोगों के ऊपर भी पड़ा हुआ है। आप लोग देखिएगा कि छोटे मोटे जो यूट्यूबर हैं, छोटे मोटे जिनके पास व्यूज़ नहीं आते थे, एक हज़ार दो हज़ार व्यूज़ आते थे, वो चार छः महीने बाद यूट्यूब छोड़ के चले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ बचा नहीं है। यहाँ पे कुछ बचा नहीं है। जो पहले था टिकटॉक के जब चल रहा था <clears throat> उसके पहले जो था वो अब नहीं रहा। तो दो चार महीने में देखना कि सब छोटे मोटे यूट्यूबर बंद करके चले जाएंगे। और आप लोगों ने गेस किया होगा कि जो बड़े यूट्यूबर हैं, मैं बड़े बल्कि बहुत बड़े यूट्यूबर की बात कर रहा हूँ, बहुत बड़े बड़े यूट्यूबरों की जो आपको क्लास देते थे डेली, ठीक है, जो आपको डेली क्लास देते थे, उन्होंने एक बहाना किया हुआ है कि हमारे टीचर की तबीयत ख़राब हो गई है, इसलिए आपकी क्लासेस नहीं आ रही हैं। तो ये सिर्फ एक मतलब कि मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये एक बात है आपको संतुष्ट रखने का, बाकी मेन जो है वो ये है कि यूट्यूब पे पैसे नहीं बन रहे हैं। ठीक है, यूट्यूब पे पैसे नहीं बन पा रहे हैं, इसलिए भारी मात्रा में टीचरों को सैलरी कहाँ से दी जाएगी, इस यही मुख्य मुद्दा है। और इसी कारण से बड़े-बड़े जो यूट्यूबर थे उनके क्लासेस नहीं चल पा रहे हैं। और यहाँ तक कि छोटे-मोटे लोग जो छोटे-मोटे थे वो आप देखिएगा कि छोड़ के चले जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि आप लोग वीडियो जब देखते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा जो ऐड आता था वो टिकटॉक का, लाइकी का और हेलो का, इसी यू वीडियो का, इसी सब का आता था। उसके मतलब यही सब चीज़ें पैसा लगाती थी, तो ये सब चीज़ें तो बंद हो गई ऑलरेडी।
तो अब दिक्कत हो गई है बहुत बड़ी सभी यूट्यूबरों के लिए, हमारे लिए नहीं। और हम्म भाई एक बात मैं आपको और बता देना, मन की बात है ये सब बोल रहा हूँ, एक बात और बता देना चाहता हूँ कि आप लोग ये मत सोचिएगा कि पैसे के लिए ही यूट्यूब पे कोई आता है या फिर जाता है। तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि कोई भी कहीं भी मेहनत करेगा तो उसके पैसे लेंगे। अगर किसी प्लेटफॉर्म पे, मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा, अगर यूट्यूब पे कोई वीडियो बना रहा है तो स्वाभाविक है कहीं ना कहीं उसे फ़ायदा हो रहा है, हो रहा था, मुझे भी और, और औरों को भी। लेकिन जब यूट्यूब से कोई फ़ायदा ही नहीं होगा तो कोई क्यों वीडियो बनाएगा, कोई क्यों वीडियो बनाएगा? ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोई कह रहा है कि मैं आपको सिर्फ आपकी जानकारी देना चाहता हूँ, पैसे से मुझे कोई लेना देना नहीं, तो ये बात हंड्रेड परसेंट गलत है। जो भी आदमी ये बात बोले उसकी बैक की दस वीडियो देख लीजिए, किसी न किसी पे ऐड आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या आई है जो यूट्यूब पे काम करते थे, साथ ही साथ जो टिकटॉक पे यू वीडियो पे थे, तो भारी मात्रा में रोज़गार जो से रोज़गार से बेरोज़गार हो गए हैं। और साथ ही साथ ये तो मैं कंफर्म करूँगा कि जो सरकार के नज़रिए से और देश के हित में ये काम अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, लेकिन इसके लिए नुकसान भी हुआ, ठीक है। लेकिन सरकार के नज़रिए से बहुत ही अच्छा हुआ, देश हित में काम हुआ है। तो यही सब बातें बतानी थी फ्रेंड्स, और दिक्कत हो गई है सभी के लिए, हमारे ही लिए नहीं, जो यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं सबके लिए दिक्कत हो गई है। इसका असर दो महीने के अंदर अंदर दिखना पड़ेगा, भारी मात्रा में असर दिखेगा। आप लोग देखेंगे कि कई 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 लोगों की वीडियो आना बंद हो जाएंगी। यहाँ तक कि मैं भी सोच रहा हूँ बंद कर दूँ, फालतू का काम है, लेकिन आप लोगों को आधे रास्ते पे छोड़ नहीं सकता हूँ। तो आप लोगों को आपकी मंजिल हो जाए, मेडिकल हो जाए, उसके बाद वीडियो बनाना हम भी बंद कर देंगे। सोच यही रहे हैं क्योंकि कुछ है नहीं, ठीक है। अब ये मत सोचिएगा कि मैं पैसे के लिए ही बनाता था, क्योंकि पैसे के लिए ही आदमी बहुत कुछ करता है। आप लोग पुलिस में जा रहे हो तो पैसे के लिए जा रहे हो, सिंपल सी बात है। अगर पुलिस में पैसे ना हों, आपको कह दिया जाए कि चलिए बारह घंटे की ड्यूटी करिए, पैसे नहीं दिए जाएंगे, तो आप नहीं जाएंगे, सिंपल सी बात है। आप ऐसा आरोप मत लगाइएगा कि मेरे ऊपर कि पैसे के लिए वीडियो बनाता था। पैसे के लिए सभी बनाते हैं, ठीक। तो इस चीज़ पे डिस्कस मत करिएगा कि मैं पैसे के लिए बनाता था। पैसे के लिए आदमी सब कुछ करता है। जो भी जहाँ जो भी प्लेटफॉर्म मिलता है, जहाँ से उसे पैसे मिलते हैं, वो अपना काम करता रहता है। पहले बहुत अच्छा पैसा देता था यूट्यूब, अब नहीं देता, ठीक है। ये सब चीज़ें बता रहा हूँ इसलिए क्योंकि यार दुखी हूँ, ठीक है। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।